Hello guys, WEALTH EXPRESS में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइस आज सैटरडे का दिन है, तो आज मैं आपके लिए तीन मल्टीबैगर स्टॉक लेके आया हूँ जो वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे और स्ट्रॉन्ग रिवर्सल के आसपास होंगे, यानी कि वहाँ से स्टॉक में रिवर्सल आने के अंदर बहुत हाई चांस होते हैं, यानी कि लो रिस्क वाले हाई रिवॉर्ड वाले सेटअप में आपको बताऊंगा तीन स्टॉक जो अगर आप सोच रहे हो आने वाले तीन से छः महीने में कोई स्टॉक अपने पोर्टफोलियो में लेना चाहते हो तो ये वीडियो आप ज़रूर देखना ताकि आपको हेल्प हो। तो अभी अपने चलेंगे पहले गाइज, अगर आपके पास Telegram चैनल है तो करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में जाना है और वहाँ जाके Telegram चैनल ज्वाइन करके रखना है। लाइव मार्केट में भी अपने यहाँ पे अपडेट देते रहते हैं। और गाइज मैं आपको पहले बता दूं कि जो 25 ट्रेड्स चैलेंज जो अपने देते हैं, इसमें आपको बहुत सारे लोग ऐसा बोल रहे हैं कि इसमें तो आपके सारे स्टॉप लॉस हो रहे हैं, लेकिन मैंने जब ये चैलेंज स्टार्ट किया तभी मैंने पहले एडवांस में ही आपको बोला था कि इसमें लो रिस्क है, यानी कि 30-40% एक्यूरेसी रहेगी, वो आपको ध्यान में रखना है। इसमें स्टॉप लॉस बहुत होंगे, टारगेट बहुत कम आएगा, लेकिन इसमें रिस्क रिवॉर्ड अपने फेवर में है। रिस्क रिवॉर्ड यानी कि दो परसेंट का रिस्क है, टेन परसेंट का रिवॉर्ड है। तो वो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपके पास एक्यूरेसी कम रहेगी तो भी आप मार्केट से पैसे कमा सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा डिसिप्लिन मेंटेन करना पड़ेगा और ट्रेड करते रहना पड़ेगा। तो यहाँ पे अपने ग्यारह बारह ट्रेड हो चुके हैं, तो देखते हैं अपने पच्चीस ट्रेड के बाद क्या रिजल्ट आता है। तो अभी अपने चलेंगे पहले स्टॉक के बारे में बताएंगे जिसमें अच्छी रैली आ सकती है आने वाले तीन से छः महीने में। तो गाइज, और अगर आप पहली बार चैनल पे आए तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हो। आपको यहाँ पे हर तरह के ट्रेड मिलेंगे, जैसे कि अपने इंट्राडे ट्रेड देते हैं, अलग अलग स्ट्रेटेजी शेयर करते रहते हैं, तो ये सब आपको यहाँ पे मिलता रहेगा। तो अभी पहला स्टॉक रहेगा जो रहेगा डिलीवरी, डिलीवरी भी बोल सकते हो, डिलीवरी भी बोल सकते हो। तो एक कंपनी है जो मतलब पिछले क्वार्टर से इस क्वार्टर, जैसे कि कल उसका रिजल्ट आया और बहुत तगड़ा रिजल्ट आया और कंपनी लॉस में से प्रॉफिट में ऑलरेडी कन्वर्ट हो चुकी है और आने वाले क्वार्टर में उसका बिजनेस एक्सपांड भी कर रही है, कैपेक्स भी अच्छा सा कर रही है। तो आने वाले वीक, आने वाले क्वार्टर में भी अच्छा रिजल्ट आएगा। तो एक कंपनी आप अपने रडार में रख सकते हो और अगर आपको पोर्टफोलियो में लेना है तो भी ले सकते हो। और देखो गाइस, मैं जो भी यहाँ पे बता रहा हूँ फंडामेंटल के हिसाब से कम और टेक्निकल लेवल के हिसाब से ज़्यादा बता रहा हूँ, वो आपको ध्यान में रखना है। आपको भी पता है प्राइस पहले आ जाती है, उसके बाद रिजल्ट आता है, कुछ भी आता है। जैसे कि यहाँ पे देखो पूरे वीक में वॉल्यूम के साथ इसमें बाइंग आ चुकी है और रिजल्ट कब आया, कल शाम को आया। तो वो आपको ये सब ध्यान में रखना है कि प्राइस में आपको पहले दिख जाएगा कि कंपनी में कुछ हो रहा है, अच्छा हो रहा है, बुरा हो रहा है, वो सब आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पे देखोगे तो वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे। स्टॉक का नाम है डिलीवरी।
तो यहाँ पे बाय करने का रीज़न क्या है, आप ध्यान से देखोगे तो स्टॉक ने जब से लिस्टिंग किया था उसके बाद यहाँ से गिर के नीचे आए थे नेक्स्ट मंथ, उसके बाद फिर से ऊपर गए और यहाँ पे नीचे आके बड़ा सा कैंडल बना के यहाँ पे देखोगे तो ब्रेकडाउन दे दिया, यानी जो भी उसका सपोर्ट एरिया था वो क्या हो गया, ब्रेकडाउन हो गया। ब्रेकडाउन होने के बाद यहाँ से देखो कंसोलिडेशन किया, फिर से स्टॉक ऊपर जाने का ट्राई किया, लेकिन अभी जो उसका सपोर्ट था वो सप्लाई में कन्वर्ट हो चुका, उसके बाद स्टॉक में फिर से गिरावट आई। और यहाँ से ध्यान से देखोगे तो स्टॉक ने अभी ऊपर की साइड ब्रेकआउट दिया है। तो ये अच्छा साइन है कि उस स्टॉक ने उसका जो भी सप्लाई जोन था ये वीक में ऊपर की साइड क्लोज देके वो ख़त्म कर दिया। और वॉल्यूम भी देखोगे तो अब तक के सबसे ज़्यादा वॉल्यूम इसमें आए। तो ये इंडिकेट करता है कि स्टॉक में कुछ अच्छा हो रहा है, कंपनी में कुछ अच्छा हो रहा है, तो आने वाले तीन से छः महीने में स्टॉक अच्छी रैली ऊपर की साइड दिखा सकता है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि अच्छा हो रहा है तो आप सारे पैसे एक ही स्टॉक में लगा दो। स्टॉक मार्केट में कोई भी स्ट्रेटजी होती है, कोई भी सेटअप होता है, वो हंड्रेड परसेंट नहीं होता, वो आपको ध्यान में रखना है। इसमें भी मे भी अपने फॉल भी, भी मतलब गलत भी साबित हो सकते हैं। अगर गलत साबित होंगे तो अपना क्या जाएगा, यहाँ से समझो कि स्टॉक गिर गया नेक्स्ट वीक या कभी भी गिर गया और इसके नीचे आने की 405 के नीचे जैसे ही क्लोज दिया तो अपने वहाँ से एग्जिट कर देंगे और उसके बाद स्टॉक में गिरावट भी बढ़ सकती है, वो आपको ध्यान में रखना है। इसलिए अपने को रिस्क रिवॉर्ड पे काम करना है। तो यहाँ से आप रिस्क ले सकते हो। यहाँ पे आपको 405 का वीकली क्लोज है, वीकली क्लोज यानी कि फ्राइडे को क्लोज देगा तभी एग्जिट करना है। समझो कि मंडे को स्टॉक ओपन हुआ 400 के आसपास ओपन हुआ, फिर ट्यूसडे को 390 भी चला गया, तो भी आपको होल्ड रखना है क्योंकि आपको भी पता है क्लोजिंग बहुत ज़रूरी है। फिर तीन दिन में रिकवरी आके स्टॉक 410 पे चला गया तो आपका पोजीशन होल्ड ही रहेगा, वो आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे 473 के आसपास एंट्री करोगे तो आने वाले तीन महीने में, ध्यान से सुनना गाइस, आने वाले तीन महीने में आपको 600 के लेवल पहले स्टॉक दिखा सकता है, उसके बाद 670 के लेवल तीन से छः महीने में दिखा सकता है स्टॉक में। तो पहला लेवल अपना 600 का आएगा, दूसरा लेवल 670 का आएगा, जो तीन से छः महीने में स्टॉक दिखा सकता है, वो आपको ध्यान में रखना है। तो ब्रेकआउट हो गया, वॉल्यूम के साथ हो गया, आप इसको रिवर्सल, ट्रेंड रिवर्सल भी बोल सकते हो। यहाँ से अप ट्रेंड स्टार्ट हो चुका है। तो अपना पहला स्टॉक हो गया डिलीवरी, जिसमें अच्छी रैली आ सकती है आने वाले तीन से छः महीने के अंदर। अभी गाइज मैं आपको दूसरा स्टॉक बताऊंगा, उससे पहले गाइज अगर आपको प्रीमियम Telegram चैनल ज्वाइन करना है तो यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन में भी मेरा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, वहाँ जाके भी आप ज्वाइन कर सकते हो और यहाँ से भी आपको मिल जाएगा। मेन यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे तो प्रीमियम Telegram चैनल में आपको ट्रेल स्टॉप लॉस मिलती है। ट्रेल स्टॉप लॉस यानी कि जैसे कि अभी डिलीवरी का मैंने बताया तो वो ऑलरेडी प्रीमियम मेंबर्स में फोर सेवन फोर सिक्सटी थ्री के आसपास ऑलरेडी वो बाय कर के बैठे हैं, तो ये वो आपको एडवांस में पता चल जाएगा। और अच्छी रैली जैसे कि डिलीवरी समझो कि आने वाले वीक में अच्छी रैली दिखाती है तो वहाँ पे मुनाफा भी हो सकता है। तो पावर ग्रिड जैसे कि 237 पे दिया था, 280 का टारगेट है, पहले टारगेट था 270 का, उसके बाद प्रीमियम मेंबर्स को अलर्ट किया था कि 350 के लिए भी इसको होल्ड करके आप रख सकते हो। तो ऐसे आपको यहाँ पे टारगेट मॉडिफाई करने का भी मिलेगा और स्टॉप लॉस को भी ट्रेल करके जा सकते हो, यानी कि जब रिटर्न मिलता है तो मैक्सिमाइज उसको अपने कर सकते हैं।
नॉर्मल लोग क्या करते हैं कि जब भी प्रॉफिट आता है तो वो थोड़ा लेके निकल लेते हैं और स्टॉप लॉस में वो लॉस आता है तो वो खड़े रहते हैं, तो वो आपको वो नहीं करना क्योंकि वहाँ पे आपका लॉस बढ़ सकता है। जैसे कि एस पी एल पेट्रो देखोगे तो 583 625 चला गया, तो उसके बाद ये देखोगे तो नीचे टी आई दो सौ चौवालीस वाला 252 चला गया। तो आपको ये सब प्रीमियम Telegram चैनल में सीखने को मिलेगा। ट्रेडिंग साइकोलॉजी आप अपना डेवलप कर सकते हो, पोजीशन साइज कितना लेना है वो भी सीख सकते हो, रिस्क मैनेजमेंट, तीन का दम सेटअप, ये सब आपको वहाँ पे सीखने को मिलेगा, वो भी नॉमिनल चार्ज में। तो आप अगर इंटरेस्टेड हो तो यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर दिया है, वहाँ जाके आप इंक्वायरी कर सकते हो। अभी गाइज मैं आपको दूसरा स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है S G S S J S enterprise, जो ऑटो एंसिलरी कंपनी है। तो यहाँ पे स्टॉक में अच्छी रैली क्यों आ सकती है उसके पीछे का रीजन देख लेते हैं। वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे। स्टॉक का नाम रहेगा एस जे एस एंटरप्राइज, जो 3 फरवरी 2024 को एनालिसिस किया वीकली चार्ट के ऊपर। तो clear cut supply demand setup है। अगर किसी ने सप्लाई डिमांड सेटअप का वीडियो नहीं देखा तो मैं यहाँ पे आई बटन पे उसका लिंक दे दूंगा, आप आराम से जाके देख सकते हो, बिल्कुल फ्री में अवेलेबल है। तो सप्लाई डिमांड सेटअप बहुत अच्छी काम की चीज़ होती है और पूरा मार्केट उस पर ही चलता है, वो आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे देखोगे तो स्टॉक का यहाँ से गिरावट आई नीचे की साइड, फिर से ऊपर गया, फिर से गिरावट आई, फिर से ऊपर गया और फिर से गिरावट आई, फाइनली ब्रेकआउट दे के ऊपर गया। तो ये आपका सप्लाई जोन था। सप्लाई जोन ब्रेकआउट के बाद क्या हो जाता है, मैंने बोला आपको पहले भी वीडियो में भी बताया कि supply zone demand zone convert हो जाता है। तो ऐसा ही हुआ, देखो स्टॉक गिरते गिरते सीधा यहाँ पे आके ही सपोर्ट लिया, वो यहाँ से भी ले सकता था लेकिन एग्जैक्ट डिमांड जोन से ही सपोर्ट लेके फिर से स्टॉक ऊपर चला गया। और यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे तो डिमांड जोन में जैसे ही आए वहाँ पे एक कैंडल का नाम है स्पिनिंग टॉप। स्पिनिंग टॉप एक रिवर्सल का साइन होता है, वहाँ से स्टॉक रिवर्स मार सकते हैं। तो यहाँ से रिवर्स भी मारा और स्टॉक ने अच्छे से ऊपर की साइड क्लोज भी दिया है। तो अभी सी एम पी 618 के आसपास है, तो आप अभी भी एंट्री कर सकते हो, लेकिन आपको स्टॉप लॉस लगाना है। स्टॉप लॉस के बिना मैं कभी रेकमेंड नहीं करता। स्टॉप लॉस और इंट्राडे हो कुछ भी हो, स्विंग ट्रेडिंग हो तो भी स्टॉप लॉस लगाना है। 550 के नीचे वीकली क्लोज देगा तभी एग्जिट ही आते स्टॉक गिरेगा तो उसको डिमांड जोन का सपोर्ट मिलेगा, उसके बाद भी 550 के नीचे वीकली क्लोज देगा तभी एग्जिट करना है। अभी आप देखोगे टारगेट कितना है, 970 का टारगेट आने वाले 3 से 6 महीने में। अभी आप सोचोगे कि टारगेट कैसे निकाले, तो आप ध्यान से देखोगे तो अगर फिबोनाची लेवल आप निकालोगे तो आपको पता चलेगा यहाँ से फिबोनाची ड्रॉ करना है। यहाँ से देखो स्टॉक ने क्या किया था, वन वे रैली यहाँ तक दिखाई थी, उसके बाद देखोगे तो 50% तक करेक्ट किया था। तो यानी कि फिबोनाची के हिसाब से भी सौ यहाँ पे सेटअप बन रहा है। देखोगे तो 50 ऊपर से करेक्शन कहाँ तक आया, 50% तक। अभी फिबोनाची लेवल आपको निकालना है तो ऊपर की साइड दो लेवल आते हैं, 38% तक भी रिट्रेस कर सकता है। अगर उससे ज़्यादा होल्ड रखते हो तो यहाँ पे देखो 974 का लेवल आ रहा है 61% का, तो वहाँ तक स्टॉक क्या कर सकता है, एक्सटेंड कर सकता है, ऊपर की साइड जा सकता है। तो अभी आपको करना क्या है, ओपन प्राइस पे ही आप एंट्री कर सकते हैं। 970 के लेवल आने वाले 3 से 6 महीने में स्टॉक दिखा सकता है। स्टॉक का नाम है एस जे एस एंटरप्राइज, जो ऑटो एंसिलरी कंपनी है और सबसे वैल्यू पे मिल रही है, यानी कि लो पीई है, जितना भी उसके पीयर में स्टॉक है उससे लो पीई पे कंपनी मिल रही है, तो वैल्यूएशन के हिसाब से भी बढ़िया कंपनी है। अभी गाइज मैं आपको तीसरा और आखिरी स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम रहेगा डेटा पैटर्न। डेटा पैटर्न में आपको एंट्री करनी है, उसके पीछे का लॉजिक देख लेते हैं। तो वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे, स्टॉक का नाम रहेगा डेटा पैटर्न। तो आपको यहाँ पे क्लियर कट क्या दिख रहा है, देखो स्टॉक अप ट्रेंड में जा रहा था यहाँ से, उसके बाद यहाँ से रिजेक्शन आया और फाइनली ऊपर चला गया। तो इसको अपने हल्का सा छोटा सा सप्लाई जोन बोल सकते हो। उसके बाद देखो स्टॉक ऊपर गया, लेकिन एग्जैक्ट नीचे डिमांड जोन में आके फिर से ऊपर गया और स्टॉक अभी यहाँ ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ से ऊपर जाने का बहुत हाई चांस है। तो अभी आपको करना क्या है, अभी नीचे से देखोगे तो ट्रेंड लाइन का भी उसको सपोर्ट मिल रहा है, ट्रेंड लाइन के सपोर्ट के ऊपर भी क्लोज दिया है, तो यहाँ से भी स्टॉक ऊपर जा सकता है। अगर यहाँ से नहीं गए और स्टॉक में समझो कि यहाँ से नीचे की साइड गिरावट आई तो भी उसको डिमांड जोन तो नीचे है ही, और उसके बाद भी अगर गिरता है और स्टॉक समझो कि 1730 के नीचे वीकली क्लोज देता है तभी आपको एग्जिट करना है। तो बहुत हाई चांस है कि स्टॉक कहीं ना कहीं यहाँ से भी बाउंस बैक कर सकता है, तो वो आपको ध्यान में रखना है। अभी स्टॉक 1914-15 के आसपास चल रहा है, तो आने वाले अपसाइड पॉसिबल में मैंने यहाँ पे गलत लिख दिया है, आने वाले 3 से 6 महीने में स्टॉक आपको 3000 के लेवल दिखा सकता है। फंडामेंटली बहुत अच्छी कंपनी है, वो आपको ध्यान में रखना है। तो 3 से 6 महीने में स्टॉक कितना लेवल दिखा सकता है, 3000 के लेवल स्टॉक दिखा सकता है। तो ये हो गया अपना डेटा पैटर्न जो clear cut supply demand setup और ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है इसमें। तो गाइज मैंने आपको ती-, टोटल 3 स्टॉक बताए, तीनों स्टॉक बहुत अच्छे हैं, लेकिन आपको डिसिप्लिन के साथ ट्रेड करना है। अगर स्टॉप लॉस बोला है, अगर वो हो जाता है तो वहाँ पे एग्जिट करना है, बिल्कुल वेट नहीं करना है, क्योंकि जितना हो सके उतना आपको लॉस को लिमिटेड रखना है और प्रॉफिट को आप अनलिमिटेड कर सकते हो, यानी कि ट्रेड करके उसको मैक्सिमाइज भी कर सकते हो, वो आपको ध्यान में रखना है। तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट करके मुझे पूछ सकते हो, मैं आंसर देने का ट्राई करूँगा। Thank you very much guys, please like करना मत भूलना। Thank you, bye bye, take care. कल मिलते हैं नए वीडियो में। Bye bye, take care.